हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं रघुवीर सेजू आज की इस मैराथन क्लास में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। राजस्थान के जितने भी कंपटीशन प्रतियोगी परीक्षाएँ होती है उनसे संबंधित कुछ नोट्स, क्विज और रेगुलर टेस्ट की पेपर यहाँ पे है, जिसमें आज की क्लास में मैं केमिस्ट्री से रिलेटेड कुछ चीज़ों के ऊपर चर्चा करूँगा। केमिस्ट्री के अंदर सबसे पहला यहाँ पे पॉइंट्स अपने पास में द्रव्य। द्रव्य यानी कि पदार्थ या जिसको इंग्लिश में matter के नाम से जानते हैं। तो matter क्या क्या होते हैं, उसकी परिभाषा क्या क्या होती है देखते हैं। द्रव्य, द्रव्य के बारे में बात करते हैं अपन। तो द्रव्य या फिर जिसको अपन पदार्थ के नाम से जानते हैं, द्रव्य के अंदर गुण क्या क्या होते हैं, तो गुण पे देखें तो वे सभी पदार्थ कहलाते हैं जो इस स्पेस के अंदर स्थान गिरते हैं, मास एंड जिनका वॉल्यूम भी होता है, जिसमें जड़त्व का गुण पाया जाता है एंड अपन जिसको सेंसर ऑर्गन के माध्यम से फील कर सकते हैं। उदाहरण के रूप में जैसे यहाँ पे वायु है, टेबल है, ये एटसेट्रा सारे के सारे पदार्थ में द्रव्य के उदाहरण कहलाते हैं। द्रव्यों का अगर वर्गीकरण करें अपन तो द्रव्यों का वर्गीकरण दो स्थितियों पर होता है। एक होता है भौतिक आधार पर और दूसरा होता है भौतिक आधार के साथ में रासायनिक आधार पर। रासायनिक आधार पर तत्व, यौगिक और मिश्रण में इसको डिवाइड करते हैं और भौतिक स्थिति के आधार पर ठोस, द्रव और गैस तीन भागों में इसे डिवाइड किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट पे अपन देखते हैं तो सामान्य ताप और दाब पर पदार्थ की तीन अवस्थाएं मिलती है, जिसमें दो अणुओं की प्रवृत्तियां पाई जाती है। एक इसमें जो पदार्थ होते हैं उनके अणुओं के बीच में परस्पर आकर्षण की घटनाएं पाई जाती है, तो आकर्षण की घटनाएं भी होती है और उसके साथ साथ में पलायन करने की भी टेंडेंसी पाई जाती है। तो पदार्थ के अंदर दो गुण पाए जाते हैं, एक तो उसमें म्यूचुअल अट्रैक्शन होता है और दूसरा उसमें स्केपिंग टेंडेंसी होती है। अगर म्यूचुअल अट्रैक्शन ज़्यादा है और स्केपिंग टेंडेंसी कम है, यानी भागने की जो प्रवृत्ति है वो बहुत कम है और आकर्षण प्रवृत्ति ज़्यादा है, तो वो हमेशा ठोस होता है। आ, जिसमें आकर्षण और पलायन दोनों लगभग बराबर होते हैं वो हमेशा LIQUID होते हैं। लेकिन जिसमें पलायन की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा और आकर्षण बहुत कम होता है तो वो सारे के सारे गैस में शामिल किए जाते हैं। तो ये इनकी अलग-अलग प्रवृत्ति चलती है। नेक्स्ट चलती है ठोस क्या होते हैं। तो ठोस के बारे में देखें तो ठोस वे पदार्थ होते हैं जिनके अणुओं में या अवयवी कणों में अंतर आणविक आकर्षण बल बहुत ही प्रबल होता है और ये एक दूसरे के अत्यधिक निकट स्थित कण होते हैं। ठोस का आकार और आयतन हमेशा निश्चित होता है और ठोस के अणुओं में काइनेटिक जो एनर्जी होती है वो हमेशा न्यूनतम होती है।
ठोस के आधार पर अगर प्रकार पे विभाजित करते हैं तो आकार के आधार पर ठोस दो प्रकार के होते हैं। एक होते हैं क्रिस्टलाइन ठोस और दूसरे होते हैं एमोर्फस। तो एक होते हैं क्रिस्टलीय ठोस और दूसरे होते हैं अक्रिस्टलीय। एक होते हैं क्रिस्टलाइन, दूसरे होते हैं एमोर्फस। इनकी ज्यामिति और आकार हमेशा निश्चित होता है, जबकि अक्रिस्टलीय जो होती है इनकी आकृति निश्चित या फिर आकार जो है वो कुछ निश्चित नहीं होता है। जैसे अपन बात करते तो क्रिस्टलीय जो होते हैं उनमें अंतर आणविक जो व्यवस्था होती है वो निश्चित होती है, जबकि अक्रिस्टलीय में अनियमित व्यवस्था मिलती है। क्रिस्टलीय वास्तविक ठोस होते हैं, जबकि अक्रिस्टलीय होते हैं वो स्यूडो SOLID होते हैं, मतलब कुछ कूट SOLID होते हैं। अतिशीतित द्रव के अंदर उदाहरण इसमें लेते हैं, जिसमें उदाहरण आता है कांच का। जो कांच होता है वो अतिशीतित द्रव कहलाता है, तो कांच अतिशीतित द्रव कहलाता है। ठोस के अंदर निश्चित, जबकि अक्रिस्टलीय के अंदर लॉन्ग रेंज में इसमें मेल्टिंग पॉइंट मिलता है। और ठोस के अंदर क्रिस्टलीय जो ठोस होते हैं उसमें विषम दैशिकता के गुण मिलते हैं, जबकि अक्रिस्टलीय में हमेशा समदैशिकता या से फिर आइसोट्रोपिक नेचर मिलता है। क्या क्या होते हैं इनके बारे में बात करते हैं तो क्रिस्टलीय ठोस जिनकी कुछ भौतिक अवस्थाएँ, भौतिक विशेषताएँ दिशाओं के आधार पर भिन्न भिन्न होती है, उसे विषम दैशिक कहते हैं। क्रिस्टलीय ठोस में ये गुण विषम दैशिकता कहलाता है। नमक के अंदर, पोटेशियम क्लोराइड के अंदर, हीरे में, ग्रेफाइट में ये सारी चीज़ें पाई जाती है। साथियों बता दूँ, आज का जो ये पूरा का पूरा कोर्स है ये रीट, patwar और Constable के लिए बहुत ही शानदार है। भौतिक विशेषताएं या बात करें तो भौतिक भौतिक विशेषताओं के अंदर ठोस में तन्यता होती है, अपवर्तनांक या फिर रिफ्रैक्शन इंडेक्स के गुण पाए जाते हैं, विद्युत की चालकता होती है, ऊष्मा की चालकता होती है और साथ में दृढ़ता पाई जाती है, सॉलिडनेस का नेचर पाया जाता है। अक्रिस्टलीय ठोस की कुछ भौतिक अवस्थाएँ सभी दिशाओं में समान होती है, जिसे समदैशिकता कहते हैं। जैसे ग्लास में पाया जाता है, रबड़ में होता है या फिर प्लास्टिक के अंदर इसमें समदैशिकता पाई जाती है। क्रिस्टलीय ठोस बंधन के आधार पर क्रिस्टलीय ठोस चार श्रेणियों में विभाजित किए जाते हैं। आयनिक क्रिस्टल है, धात्विक क्रिस्टल है, सहसंयोजक क्रिस्टल है और आणविक क्रिस्टल होते हैं। इस प्रकार से क्रिस्टलीय ठोस चार प्रकार के होते हैं। अवयवी कणों पे अगर बात करें तो अवयवी कणों के अंदर जो क्रिस्टलीय ठोस होते हैं उनके अवयवी कणों में धनायन ऋणायन के नेचर होते हैं। धात्विक जो परमाणु होते हैं उसमें प्लस माइनस के गुण पाए जाते हैं। अधात्विक परमाणु जो होते हैं और इनके अणु में उदाहरण बात करें तो H two O, H two O के बीच में पाए जाते हैं। आकर्षण बल होता है। आकर्षण बल में अगर बात करें तो आयनिक जो क्रिस्टल होते हैं उसमें आकर्षण बल बहुत ही स्थिर विद्युत आकर्षण बल होता है। धात्विक क्रिस्टल के अंदर धात्विक बंध होता है और सहसंयोजक क्रिस्टल में सहसंयोजक बंध होता है और आणविक क्रिस्टल में वंडरवॉल बंध पाया जाता है।
मेल्टिंग पॉइंट सभी के हाई होते हैं, लेकिन आणविक क्रिस्टल के मेल्टिंग पॉइंट कुछ लो होते हैं। विद्युत चालकता पाई जाती है और इनके कुछ एग्जाम्पल्स रहते हैं। ये एग्जाम्पल्स अगर बात करें तो एग्जाम्पल्स परीक्षाओं के अंदर उदाहरण ऐसे पूछती है। अगर आयनिक क्रिस्टल पे बात करें तो sodium chloride, potassium chloride, zinc oxide है। धात्विक क्रिस्टल पे बात करें तो इसमें कॉपर, आयरन, सिल्वर और उसके साथ में औरम और प्लेटिनम के गुण पाए जाते हैं। सहसंयोजक क्रिस्टल के अंदर बात करें तो सहसंयोजक के अंदर डायमंड है, सिलिका है, ग्रेफाइट है, ये उदाहरण इसमें आ जाते हैं। और लास्ट में बात करें आणविक क्रिस्टल पे तो आणविक क्रिस्टल के अंदर बात करें तो उसमें बर्फ़ आ जाती है, बर्फ़ के साथ में SOLID आयोडीन है और शुष्क सी ओ टू गैस ये इसमें शामिल होती है। नेक्स्ट अपन बात करें तो विद्युत चालकता के आधार पर ठोस को तीन श्रेणियों में बांटा जाता है, जिसमें एक होते हैं चालक जिसको अपन कंडक्टर कहते हैं, दूसरे होते हैं इंसुलेटर और तीसरे होते हैं सेमीकंडक्टर। कंडक्टर वे पदार्थ होते हैं जो अत्यधिक मात्रा में इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह आसानी से करते हैं, जिसमें चांदी है, कॉपर है, एल्यूमिनियम, इनको शामिल करते हैं। इंसुलेटर, इंसुलेटर का मतलब होता है कि वे पदार्थ जिसमें से विद्युत का प्रवाह पॉसिबल नहीं होता है, जिसमें लकड़ी है, रबड़ है, प्लास्टिक है, आशुद्ध जल यानी डिस्टिल्ड वाटर, तो ये सारे के सारे इंसुलेटर होते हैं। और इसमें कुछ आते हैं सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर वे होते हैं जिसमें चालक और अर्धचालक दोनों के गुण होते हैं। इसमें कुछ इंट्रिंसिक होते हैं तो कुछ इसमें एक्सट्रिंसिक होते हैं, कुछ इसमें आंतरिक सेमीकंडक्टर होते हैं, कुछ इसमें बाह्य होते हैं। तो आंतरिक वे होते हैं जिसमें किसी बाह्य पदार्थ को नहीं मिलाया जाता है, जबकि बाह्य वे होते हैं जिसमें किसी पदार्थ को मिलाया जाता है। तो ये कुछ उदाहरण इसमें रहते हैं। Next bond theory of electricity में बात करते हैं तो सहसंयोजकता बॉन्ड पाई जाती है। जो चालन बॉन्ड होते हैं, सहसंयोजक बंधों के अंदर चालक बैंड के अंदर बहुत कम गैप होता है, जबकि कुचालक के अंदर बीच में एनर्जी गैप बहुत ही ज़्यादा मिलता है। द्रव्य के अंदर बात करें तो द्रव्य के अणुओं के मध्य अंतर आणविक आकर्षण बल ठोस की तुलना में कुछ कम होता है, जबकि गैस की तुलना में थोड़ा सा अधिक होता है। आकार इनका अनिश्चित होता है, जिस पात्र में डालो उसी का आकार ले लेता है। आयतन निश्चित होता है, पानी अगर एक लीटर भरा तो एक लीटर ही होता है, यानी आयतन निश्चित होता है जबकि आकार अनिश्चित होता है। द्रव्य के अणुओं में काइनेटिक एनर्जी ठोस के अणुओं की तुलना में अधिक, लेकिन गैस के अणुओं की तुलना में कुछ कम होती है। द्रव का घनत्व ठोस की तुलना में कम होता है, लेकिन गैस की तुलना में इसका घनत्व ज़्यादा होता है। इसके अंदर विसरण का गुण होता है। विसरण का मतलब होता है कोई भी पदार्थ अपनी अधिक मात्रा से ऑलरेडी कम मात्रा की तरफ जाता है।
तो उसको विसरण कहते हैं। संपीड्यता का गुण पाया जाता है और द्रव के अणुओं के मध्य रिक्त स्थान न के बराबर होता है, इसलिए द्रव में संपीड्यता नगण्य होती है। वाष्पीकरण द्रव में होता है और इसके साथ में काइनेटिक एनर्जी समान नहीं होती है। अधिक काइनेटिक एनर्जी वाले अणु पहले वाष्पित हो जाती है और इसके साथ साथ में इनमें पृष्ठ तनाव का एक गुण पाया जाता है। पृष्ठ तनाव पे अगर बात करें अपन तो एक ही प्रकार के अणुओं के मध्य लगने वाला आकर्षण बल होता है और उसको सहसंजक बल कहते हैं। अलग-अलग में लगता है उसको विसंजक बल या फिर उसको एडिसिव फोर्स के नाम से जानते हैं। ये देखो यहाँ पे एक डायग्राम दिख रहा है जिसमें ये डायग्राम के अंदर ये पात्र है और इस पात्र में जो ऊपरी परत है जहाँ पे कुछ अणु बैठे हैं और इन अणुओं के ऊपर जो बल लगता है, ये जो ऊपर के अणु पड़े हैं इनमें जो बल लगता है वो बल यहाँ पे जो लगता है वो इम्बैलेंस बल होता है, वो असंतुलित बल होता है और नीचे की तरफ जो बल लग रहा है वो यहाँ पे संतुलित बल होता है। तो ऊपर की तरफ जो असंतुलित बल लगता है जिसके कारण पृष्ठ के ऊपर एक तनाव क्रिएट होता है और उसी तनाव को पृष्ठ तनाव के नाम से जाना जाता है। किसी भी द्रव के भीतर स्थित अणु पर परिणामी सहसंजक बल का मान शून्य होता है। परिणामी सहसंजक बल का मान यहाँ पर शून्य होता है, लेकिन सतह पर स्थित अणुओं पर नीचे की ओर एक आकर्षण बल लगता है और इसी बल को पृष्ठ तनाव के नाम से जाना जाता है। पृष्ठ तनाव के नाम से जानते हैं। किसी भी द्रव की सतह पर एक सेंटीमीटर लंबाई पर लगने वाले लंबवत बल को पृष्ठ तनाव कहते हैं और इस पृष्ठ तनाव का जो मेजरमेंट होता है वो बल बटा लंबाई के रूप में होता है। बल का मात्रक होता है न्यूटन और लंबाई का मात्रक होता है मीटर, तो इसका मात्रक हो जाता है न्यूटन बटा मीटर, या फिर न्यूटन बटा मीटर को छोटे मात्रक में लिखें तो उसको डाइन बटा सेंटीमीटर के रूप में भी लिखा जाता है। इसके भी एग्जाम्पल खूब मिलते हैं। द्रव में एक गुण मिलता है जिसको अपन केशिकत्व के नाम से जानते हैं या इसको कैपिलरिटी कहते हैं। केश नली बाल के समान बहुत ही पतली सी एक नली होती है और जिसमें द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे उतरने की जो प्रक्रिया होती है उसे केशिकत्व कहते हैं। केशिकत्व पतली समान त्रिज्या की एक खोखली नली होती है। ये देखो जल के अंदर एक नली डूबी हुई है और इस नली के अंदर पानी जो है वो अपने आप यहाँ पर ऊपर की तरफ चढ़ता है, तो ऊपर की तरफ चढ़ता है, इस प्रक्रिया को यहाँ पर केशिकत्व के नाम से जाना जाता है। तो ये केशिकत्व की घटना चलती है और इसमें आसंजक बल और सहसंजक बल इस प्रकार के इसमें कुछ नेचर पाए जाते हैं। फिर आसंजक बल, सहसंजक बल, कोहेसिव फोर्स, एडिसिव फोर्स, ये सारी चीज़ें रहती है। बर्तन में चढ़ने वाले द्रव की ऊंचाई मापने के लिए भी यहाँ पे एक फॉर्मूला आता है और उस फॉर्मूले को जब अपन लिखते हैं तो फॉर्मूला चलता है हाइट के लिए two T cos theta upon R D G. यहाँ पर आर जो है वो केशिका नली की रेडियस है, त्रिज्या है, डी यहाँ पे डेंसिटी या घनत्व है और जी गुरुत्वीय त्वरण या फिर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन होता है। केश नली जितनी पतली होगी द्रव की ऊंचाई उसमें उतनी ही अधिक होगी और अंतरिक्ष में केश नली जितनी लंबी होगी पानी उतना ही ऊपर चढ़ेगा, क्योंकि वहाँ पे कोई किसी प्रकार का आकर्षण बल या फिर ग्रेविटेशनल फोर्स अंतरिक्ष में बिल्कुल भी नहीं होता है। नेक्स्ट बात करते हैं इसमें श्यानता के बारे में। तो श्यानता क्या चीज़ होती है इस पे अपन देखें तो श्यानता जिसको विस्कोसिटी कहते हैं, किसी भी द्रव या गैस की विभिन्न परतों के मध्य लगने वाली आपेक्षिक गति का जो विरोध होता है उसे श्यानता कहते हैं। और परतों की इस आपेक्षिक गति का विरोध करने वाले घर्षण बल को श्यान बल के नाम से जानते हैं। इसका मात्रक होता है पोइज, मात्रक इसका पोइज होता है। तापमान बढ़ने पर श्यानता घटती है और गाढ़े द्रव की श्यानता हमेशा अधिक होती है। शहद या ग्लिसरीन की जो श्यानता होती है वो पानी की तुलना में अधिक होती है, क्योंकि शहद और ग्लिसरीन जो है वो गाढ़े अधिक होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट आता है अपने पास में गैस के बारे में। गैस, गैस के अणुओं के मध्य अंतर आणविक आकर्षण बल बहुत नगण्य होता है। इनका आकार और आयतन दोनों ही निश्चित नहीं होते हैं। गैस के अणुगति सिद्धांत पे बात करें तो गैस के अणुओं के मध्य अंतराण्विक आकर्षण बल नगण्य होता है, स्वतंत्र रूप से गति करते हैं। गैस के अणु सीधी रेखा में गति करते हैं और इनके अणु हमेशा गोलाकार होते हैं। गैस के अणुओं की गति पर गुरुत्वाकर्षण बल का प्रभाव बहुत ही नगण्य होता है और गैस के अणुओं का आयतन उसके कुल आयतन की तुलना में बहुत ही नगण्य होता है। गैस के अणुओं में काइनेटिक एनर्जी उसके परम ताप के समानुपाती होती है। गैस के अणुओं के दाब उनके परस्पर टकराने या फिर दीवारों पर टकराने के कारण उत्पन्न होते हैं। गैस के अणु पूर्ण प्रत्यास्थ होते हैं, अर्थात उनके टकराने से काइनेटिक एनर्जी की हानि बिल्कुल भी नहीं होती है। गैस के नियम आते हैं, चार नियम यहाँ पे आते हैं। सबसे पहला है बॉयल का नियम। बॉयल का नियम कहता है कि लगने वाला जो प्रेशर होता है वो आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दूसरा चार्ल्स का नियम है जो वॉल्यूम और उसके साथ में टेम्परेचर को समानुपाती करके बताता है। आवोगाद्रो का नियम भी इसमें लगता है थर्ड नंबर पे, जो वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स को दिखाता है। और इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है कि किसी निश्चित ताप पर निश्चित मात्रा की गैस का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ऐसा बॉयल ने बताया था। और चार्ल्स ने बताया था कि किसी निश्चित दाब पर निश्चित मात्रा की गैस का आयतन उसके तापमान के समानुपाती होता है। और अवोगाद्रो का नियम यहाँ पे बताया है कि किसी निश्चित दाब पर निश्चित ताप पर गैस का आयतन उसके कुल अणुओं की संख्या के समानुपाती होता है। तो ये परीक्षाओं में एज इट इज पॉइंट्स पूछे जाते हैं। आदर्श गैस समीकरण की बात करें साथियों तो ये आदर्श गैस समीकरण है जिसको एक ही अक्षर में लिखा जाता है, पीवी बराबर एनआरटी। तो पीवी बराबर एनआरटी करके लिखा जाता है। आदर्श गैस, आदर्श गैस क्या होती है? तो आदर्श गैस के बारे में यहाँ पे लिखा है कि आदर्श गैस वह होती है वह गैस जो ताप, दाब और आयतन की सभी सीमाओं पर गैसीय नियमों का पालन करती है तो उसे एक आइडियल गैस के नाम से जाना जाता है। तो आइडियल गैस या फिर जिसको अपन आदर्श गैस के नाम से जानते हैं। जबकि वास्तविक गैसें वे होती है जो उच्च ताप और दाब की परिस्थितियों में गैसीय नियमों का पालन करती है। उच्च ताप और दाब पे पालन करती है तो वो वास्तविक गैसें होती है, लेकिन किसी भी कंडीशन में अगर हर सीमाओं को पार करते हुए हर सीमाओं में इसका पालन करती है तो उसे आदर्श गैस कहते हैं। गैसीय समीकरण यहाँ पे आती है। गैसीय समीकरण में लिक्विफिकेशन, गैस का द्रवीकरण कैसे होता है, गैस को कैसे द्रव में कन्वर्ट किया जाता है, तो उसके कुछ नियम आते हैं। पहला नियम लिखा हुआ है कि किसी भी गैस का टेम्परेचर घटाने पर उसका वॉल्यूम भी घटता है, जिससे उसके अणु पास-पास में आ जाते हैं क्योंकि काइनेटिक एनर्जी घट जाती है। आयतन के घटने से एक ऐसी स्थिति आती है जिससे गैस द्रव में परिवर्तित हो जाती है। सेकंड पॉइंट यहाँ पे लिखा है कि किसी गैस का दाब बढ़ाने पर उसका आयतन घटता है। प्रेशर बढ़ाओगे तो उसका आयतन घटेगा, जिससे अणु पास-पास में आ जाते हैं और गैस द्रव में परिवर्तित हो जाती है। गैस के द्रवीकरण में गैस का जो द्रवीकरण होता है, लिक्विफिकेशन होता है, उसमें प्रेशर की तुलना में टेम्परेचर की भूमिका बहुत ज़्यादा होती है। टेम्परेचर अगर कम होगा तो उसका लिक्विफिकेशन जल्दी होता है। गैस के वायुमंडलीय दाब पर द्रव में परिवर्तित करना संभव है, लेकिन गैस को वायुमंडलीय ताप पर द्रव में परिवर्तित करना संभव नहीं होता है, क्योंकि टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा उसमें गैस एक्सपेंड करती है, फैलने की प्रवृत्ति रखती है, द्रव में कन्वर्ट बहुत लेट होती है। क्रांतिक ताप क्या होता है, इस पे भी पॉइंट पूछते हैं। तो किसी गैस का वह ताप जिसके ऊपर द्रव में परिवर्तित नहीं किया जा सकता, चाहे दाब कितना भी बढ़ा दे, तो उसे क्रिटिकल टेम्परेचर के नाम से जानते हैं। और ये क्रिटिकल टेम्परेचर कुछ गैसों के लिए आता है। ऑक्सीजन के लिए minus one one nine degree centigrade है, नाइट्रोजन के लिए minus one four six degree centigrade है और हाइड्रोजन के लिए minus two three nine degree centigrade ताप रहता है। तो ये कुछ क्रिटिकल तापमान, क्रिटिकल टेम्परेचर दिया जाता है। टेम्परेचर इन गैसों का भी है जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड के टेम्परेचर पे बात करें तो ये 31.1 डिग्री सेंटीग्रेड है, सल्फर डाइऑक्साइड के लिए एक सौ सत्तावन डिग्री सेंटीग्रेड है और अमोनिया के लिए 132 डिग्री सेंटीग्रेड ये क्रांतिक ताप के मान रहती है। क्रांतिक दाब क्या होता है? तो क्रांतिक दाब वह दाब है, कम से कम वह दाब है जिस पर उस गैस को द्रवित किया जा सकता है, तो उसे क्रांतिक दाब कहते हैं। और गैसों का द्रवीकरण हमेशा निम्न ताप और उच्च दाब पर होता है, जिसके लिए लो टेम्परेचर और साथ में हाई प्रेशर रहता है। लो टेम्परेचर और हाई प्रेशर पर गैसों का द्रवीकरण किया जा सकता है।
गैसों का द्रवीकरण करने के लिए तीन विधियाँ आती है, फेराडे की विधि है, लिंडे विधि है और उसके साथ में क्लोड विधि है। तो इस प्रकार से इसमें रहता है, जल थॉम्सन सिद्धांत भी रहता है गैस का। इसमें सीएनजी के बारे में भी परीक्षाओं में अक्सर पूछा जाता है। तो सीएनजी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस है या लिक्विड नेचुरल गैस को इसमें, और इसका जो मेन कंपोनेंट होता है वो होता है मैथेन, और मैथेन का सूत्र आता है सी एच फोर। ये इको फ्रेंडली गैस है क्योंकि इसके जलने से प्रदूषक बहुत ही कम होते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण बहुत कम मात्रा में निर्मित होता है। स्टोरेज और इसका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो थोड़ा सा यहाँ पर डिफाइल डिफ़िकल्ट होता है। एक परीक्षाओं में आजकल एमआईसी के बारे में भी ज़्यादा पूछा जाता है। भोपाल त्रासदी हुई थी 1984 के अंदर, एमआईसी मिथाइल आइसोसाइनेट के नाम से जानते हैं। तो ये है मस्टर्ड गैस है, लिपस्टिक गैस है, शोराई गैस है और इसके साथ में साइक्लोसेरिन है, सोमेन है। ये सारे के सारे केमिकल वेपन के रूप में कुछ गैसेज है जिनको यूज किया जाता है। वेपन का मतलब होता है रासायनिक हथियार, तो रासायनिक हथियार के रूप में भी इनका यूज किया जाता है। एथिलीन क्या होती है देखते हैं। तो एथिलीन फलों को पकाने वाली पॉलीथीन का एक बहुलक गैस होती है। एसिटिलीन के बारे में पूछते हैं तो एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में यूज होती है। टीयर गैस या जिसको आंसू गैस कहते हैं, और आंसू गैस के अंदर क्लोरो एसिटोफिनेन का यूज किया जाता है और इसके साथ में क्लोरोबेंजाइन मोनोनाइट्राइट का भी उपयोग किया जाता है, मेलेनोनाइट्राइट का यूज किया जाता है। लाफिंग गैस क्या होती है, हंसाने वाली गैस क्या होती है, तो वो होती है नाइट्रस ऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला रहता है एन टू ओ। ये हंसाने वाली गैस रहती है। इसके साथ में आंसू गैस के साथ में एक फोस्जीन गैस होती है जिसमें क्लोरोफॉर्म की अभिक्रिया जब लाइट के साथ में होती है तो फोस्जीन का निर्माण होता है। टॉक्सिक गैस होती है जिसका सूत्र होता है सी ओ सी एल टू, फोस्जीन के नाम से जानते हैं। और फोस्जीन युद्ध के मैदानों में धुआं छोड़ने के लिए, जहाज़ों को रास्ता दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा काम में ली जाती है। इसके रिसाव को पहचानने के लिए भी कुछ केमिकल्स काम में लेते हैं। जैसे एक नंबर पे देखें अपन तो सी एन जी, तो सी एन जी गैस जो है, इस सी एन जी गैस का रिसाव जब होता है तो इसके साथ में एक गैस डालते हैं जिसको अपन आ, इसका जो सूत्र होता है वो इथाइल मर्केप्टेन होता है और इसका सूत्र लिखा जाता है C two H five S H इसके रूप में लिखते हैं, जिसको अपन इथाइल मर्केप्टेन के नाम से जानते हैं। तो ये इथाइल मर्केप्टेन गैस भी है जो रिसाव का पता लगाने के लिए काम में आती है। ये परीक्षाओं में आजकल पूछी जाती है। भाप अंगार गैस क्या होती है, वायु अंगार गैस क्या होती है। एक होती है प्रोड्यूसर गैस, एक होती है वाटर वेपर गैस। तो प्रोड्यूसर जो गैस होती है जिसको अपन वायु अंगार गैस कहते हैं या इसके अंदर उदाहरण आता है तो C O plus N two को शामिल करते और भाप अंगार गैस के अंदर C O plus H two को शामिल करते हैं। एक इसमें आती है कोल गैस, तो कोल गैस के अंदर C O plus H two plus C H four होती है। गोबर गैस का निर्माण है वो किण्वन विधि से होता है, फर्मेंटेशन से होता है और इस गोबर गैस में सी एच फोर है, सी ओ टू है, एन एच थ्री ये शामिल होती है। सी एच फोर इसके अंदर पैंसठ से पिचहत्तर प्रतिशत तक रहती है। एक इसमें मार्श गैस का उदाहरण भी आता है, मार्श गैस जिसको सी एच फोर के नाम से जानते हैं और ये दलदली भागों में बुलबुले के रूप में बाहर निकलती है। एक इसमें क्लेथरेट गैस भी आती है, clathrate gas C H four है जो समुद्रों से निकलती है। मिथाइल हाइड्रेट है, मिथाइल आइस है या फिर हाइड्रोमेथेन है, ये समुद्रों में आइस ब्लॉक्स में स्टोरेज के लिए सी एच फोर गैस के रूप में यूज की जाती है। ये परीक्षा में प्रश्न खूब पूछा जाता है, गोताखोर अपने साथ में कौन सी गैस कृत्रिम श्वसन के लिए ले जाती है? तो हीलियम गैस होती है। हीलियम गैस है जिसको कृत्रिम रूप से श्वसन के लिए यूज में लेते हैं। एयरक्राफ्ट जितने भी होते हैं, वायुयान के टायर होते हैं उसमें यूज करते हैं और बैलून्स जो होते हैं उसमें हीलियम गैस का यूज किया जाता है। LIQUID नाइट्रोजन जिसको minus one nine six degree centigrade पर स्टोर करते हैं और ये डांस फ्लोर पर धुआँ छोड़ने के लिए आपने देखा होगा जितना भी प्रेजेंटेशन मंच होता है उस पर जो धुएँ छोड़े जाते हैं उसमें LIQUID नाइट्रोजन का यूज होता है। और शुक्राणुओं को और उसके साथ में वीर्य को सुरक्षित रखने के लिए क्रायो प्रिजर्वेशन जो मेथड होता है उसमें द्रव नाइट्रोजन का यूज किया जाता है। तो रासायनिक संगठन के आधार पर द्रवों का वर्गीकरण अपन ने देखा था और, अ, संगठन देखा था। ये सारी की सारी चीज़ें अपन ने पदार्थ के रेफरेंस में की है। नेक्स्ट जो क्लास रहेगी उसके अंदर अपन पदार्थ के साथ साथ में कुछ और अपन पॉइंट्स लेकर के आएँगे जिसमें रासायनिक संगठन के आधार पर द्रव्यों का वर्गीकरण कैसे रहेगा उसको अपन देखेंगे। So thank you, wish you all the best. इस प्रकार से क्लासों को आप लोग देखते रहे और क्लासों को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक करें, शेयर करें और इस प्ले-, अगर प्लेटफॉर्म पर आप नए हो तो इस प्लेटफॉर्म को आप लोग सब्सक्राइब करें। तो इसी के साथ मैं आपका छोटा भाई रघुवीर सेजू आज की क्लासों में आपका मोस्ट वेलकम करता हूं और इसी प्रकार आप लोग मेरे साथ में बने रहना। सो थैंक यू अगेन, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा साथियों लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.